नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 16 अगस्त 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शुक्रवार का है, क्रोधी नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, वर्षा ऋतु है, श्रवण महीने की शुक्ल पक्ष की ग्यारहवीं तिथि है, नक्षत्र मूल है, योग विष्कम्भ है। दिन का जो करण है वह विष्टि है और जो रात का करण है वह भव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह सात बजकर चालीस मिनट से लेकर नौ बजकर सत्रह मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर सात मिनट से लेकर बारह बजकर पचपन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा सुबह दस बजकर चौवन मिनट से लेकर बारह बजकर इकतीस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट से लेकर पांच बजकर इक्कीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन धनु राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा शुक्र के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है, शनि के साथ लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आज के दिन मंगल और शनि का केंद्र योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आज ही के दिन शनि और मंगल का केंद्र योग भी होने जा रहा है। बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज आपका कॉन्फिडेंस, एनर्जी लेवल, मूड बहुत ही अच्छा देखा जाएगा। जो काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। बहुत ज्यादा एक्टिव नजर आओगे, घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिलते हुए नजर आएंगे। आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो खर्चे हैं या फिर इन्वेस्टमेंट, उस पर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक, वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित बुध शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आप ही के राशि में स्थित मंगल के साथ आपके दशम भाव का जो शनि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य की समस्याएं आज के दिन थोड़ी आ सकती है। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी हार्मनी काफी अच्छी देखी जाएगी। जो आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड रिलेटेड कुछ अच्छी खबर आज आपको मिल सकती है। आने वाले दो से तीन दिनों में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना ज्यादा आवश्यक होगा। घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है।
कटना, छिलना, फ्रैक्चर होना, इस प्रकार के कुछ बातें अनुभव में आ सकती है, तो थोड़ा सा अलर्ट रहना ज्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के तृतीय भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके व्यय भाव में स्थित मंगल के साथ आपके भाग्य भाव का जो शनि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी बॉन्डिंग काफी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है, कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह भी आ सकते हैं। आने वाले दो से तीन दिनों में स्ट्रेस, टेंशन, फ्रस्ट्रेशन ज्यादा बढ़ सकता है। ध्यान रखिए, किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम, कमिटमेंट, प्रोमिसेस या फिर डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड कोई भी काम नहीं करना, थोड़ा सा प्रेशर में आप देखे जा सकते हो। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ, आप ही के द्वितीय भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। अष्टम भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आप ही के अष्टम भाव में से शनि के साथ आपके लाभ भाव का जो मंगल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य से रिलेटेड परेशानियां सामने आ सकती है। उसी प्रकार कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। आने वाले दो से तीन दिन काफी महत्वपूर्ण होंगे। आपको स्वास्थ्य से रिलेटेड जो परेशानियां हैं वो काफी मायने में ज्यादा देखी जा सकती है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय किसी भी क्षेत्र से रिलेटेड क्यों ना हो, बिल्कुल भी नहीं लेना। खास करके फाइनेंस से रिलेटेड, आर्थिक स्तर से रिलेटेड खर्चे हो या इन्वेस्टमेंट, आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। सप्तम भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके सप्तम भाव में से शनि के साथ आपके दशम भाव का जो मंगल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में आप दोनों में जो हार्मनी है वो काफी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो शॉर्ट टर्म में कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। इसी प्रकार अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी हार्मनी काफी अच्छी देखी जाएगी। आने वाले दो से तीन दिन में आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक है। उनके स्वास्थ्य के बारे में परेशानियां ज्यादा आ सकती है। जो भी आपका कार्यक्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना।
इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके व्यय भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। षष्ठ भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। षष्ठ भाव में से शनि के साथ भाग्य भाव का जो मंगल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन है वो काफी अच्छी देखी जा सकती है। आने वाले दो से तीन दिन में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। कार्य क्षेत्र से रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। पंचम भाव में से शनि के साथ आपके अष्टम भाव का जो मंगल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आज के दिन घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हैं, वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। कमिटमेंट, प्रोमिसेस और डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई भी काम आज के दिन आप कर सकते हैं। आज आपका जो मूड है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो बड़े ट्रेड बिल्कुल भी नहीं करना। जो गर्भवती महिला है उन्होंने भी स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो थोड़ा सा अलर्ट रहना आवश्यक होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और दशम भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। चतुर्थ भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। चतुर्थ भाव में से शनि के साथ सप्तम भाव का जो मंगल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। दिन महत्वपूर्ण साबित होगा। आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है। घर के जो लोग हैं उनके बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। आने वाले दो से तीन दिनों में घर के जो बड़े बुजुर्ग रहेंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के भाग्य भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। षष्ठ भाव में स्थित मंगल के साथ तृतीय भाव का जो शनि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आज आपका कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल काफी अच्छी देखी जाएगी। मूड भी काफी अच्छा देखा जाएगा। घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। कुछ अच्छे इंट्यूशंस भी आ सकते हैं। महत्वपूर्ण काम आप हाथ में ले सकते हो। आने वाले दो से तीन दिनों में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना। आपके जो भाई बहन होंगे उनके साथ जो प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस है वो बढ़ सकती है।
इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि, वो है मकर राशि। मकर राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। द्वितीय भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। द्वितीय भाव में से शनि के साथ पंचम भाव का जो मंगल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। दिन महत्वपूर्ण साबित होगा। कुछ अनपेक्षित लाभ आज के दिन मिल सकते हैं, लेकिन स्ट्रेस टेंशन बना रहेगा। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिन बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण साबित हो गए। आपके जो खर्चे हैं या फिर इन्वेस्टमेंट, उसके बारे में तो थोड़ा चौकन्ना रहना होगा। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो बड़े रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना। जो गर्भवती महिला है उन्होंने आने वाले दो से तीन दिनों में स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में से शनि के साथ ये चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। सप्तम भाव में से शुक्र के साथ ये चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में से शनि के साथ चतुर्थ भाव का जो मंगल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। दिन बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट हो सकती है। आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। घर के घर के जो बड़े बुजुर्ग रहेंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। उनके स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव, आप ही के व्यय भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में से बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। इस प्रकार आपके व्यय भाव में से शनि के साथ तृतीय भाव का जो मंगल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। कार्य क्षेत्र से रिलेटेड महत्वपूर्ण काम आज के दिन होने की संभावना काफी ज्यादा बन रही है। उसी प्रकार डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई भी काम आज के दिन आप अपने ले सकते हो। थोड़ा सा कार्य क्षेत्र से रिलेटेड काम के लिए घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। आने वाले दो से तीन दिन बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण साबित हो गए। किसी भी कमिटमेंट, प्रॉमिसेस, डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड कोई भी काम, किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय, छोटे हो या बड़े, आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं लेना। तो दोस्तों, ये था दिनांक 16 अगस्त 2024 का संपूर्ण राशिफल। धन्यवाद।